दोस्तों आज हमारे पास आया है Hikvision का D S double seven one six N I dash E four N V R. इसमें प्रॉब्लम यह है कि कुछ कैमरे इसमें ब्लर चल रहे हैं। आज हम इस video में जो ब्लर चल रहे कैमरे हैं उन्हें ठीक करना सीखेंगे। तो आप देख पा रहे होंगे कि ये कैमरा काफ़ी ब्लर चल रहा है, इसमें हम किसी भी ऑब्जेक्ट को क्लियरली नहीं देख पा रहे हैं और लेकिन कुछ कैमरे इसमें जो हैं वो काफ़ी क्लियर चल रहे हैं। आपका सबसे ऊपर का कैमरा देखेंगे, इसे हम जब जूम करते हैं तो ये सही चलता है, लेकिन छोटी स्क्रीन जब हम कर देते हैं तो ये सही नहीं चलते हैं, इसमें ब्लर आने लगते हैं। कुछ कैमरे इसमें सही चल रहे हैं, कुछ नहीं चल रहे। तो इन्हें ठीक करने के लिए हमें क्या करना होगा कि हमें अपने एन वी आर के सेटिंग के अंदर जाना होगा, ठीक है। तो इसके बाद हमें रिकॉर्डिंग में जाना है। हम रिकॉर्डिंग में आ गए हैं। यहाँ आते हैं हम पैरामीटर्स पर। यहाँ हम अपने कैमरे को सिलेक्ट कर लेते हैं। पहला नंबर जो कैमरा है हमारा उसमें दिक्कत है, तो यहाँ हम बिट रेट वगैरह और इसमें फ्रेम रेट वगैरह चेंज कर लेते हैं, ठीक है। लेकिन ये जो कैमरा है अभी भी सही नहीं चला है चेंज करने के बाद बिट रेट वगैरह। ये कैमरा भी ब्लर चल रहा है, ये भी ब्लर चल रहा है। इसे ठीक करने के लिए हमें कुछ और सेटिंग है जो करनी है। मेन मेन्यू में फिर से जाते हैं और इसे अनलॉक करते हैं। फिर हम कॉन्फ़िगरेशन पर जाते हैं। कॉन्फ़िगरेशन में जाने के बाद हम एक्सेप्शंस देखते हैं, कुछ और सेटिंग हमें मिल जाए जो इसे हम ठीक कर सकें। ये सारी सेटिंगें ठीक हैं। इमेज सेटिंग में जाते हैं, यहाँ से देखेंगे तो यहाँ का, ठीक चल रहे हैं कैमरे, यहाँ भी कोई दिक्कत हमें दिख नहीं रही है। इसमें सारे कैमरे यहाँ ठीक शो कर रहा है, लेकिन लाइव व्यू में ये प्रॉब्लम शो करता है। फिर से रिकॉर्डिंग में आते हैं एक बार, हम पैरामीटर्स पर फिर आते हैं। इस बार हम रिजोल्यूशन चेंज करके देखते हैं। मैंने जो रिजोल्यूशन है बढ़ा दिया है इसका, और ये वीडियो क्वालिटी वगैरह भी, फ्रेम रेट वगैरह और इसका बिट रेट वगैरह कैमरे का पूरी तरह से चेंज कर दिया है। अब इसे हम सेव कर देते हैं, एग्जिट करके बाहर आते हैं। तो अभी भी ये कैमरा बिल्कुल ठीक नहीं हुआ है। तो हम देखते हैं इसमें और क्या दिक्कत हो सकती है।
फिर से हम आते हैं कैमरे के अंदर, यहाँ भी एडवांस सेटिंग में देख लेते हैं, ये स्ट्रीम चेंज करके देख लेते हैं अंदर से, लेकिन अभी भी ये ठीक नहीं चल रहा है, प्रॉब्लम बनी हुई है। तो अब हम क्या करते हैं, कैमरे के ऊपर जैसे ही हम कर्सर ले जाते हैं, यहाँ कुछ जो ऑप्शंस हैं नीचे की तरफ हमें दिखाई देते हैं। इस कैमरे में भी नीचे की तरफ कुछ ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, देख सकते हैं आप यहाँ काफ़ी ऑप्शंस है, स्टॉप रिकॉर्डिंग वगैरह, ऑडियो वगैरह आप देख सकते हैं, इसमें काफ़ी हैं। इसमें लाइव व्यू स्ट्रेटेजी है, ये भी हम चेंज करके देख लेते हैं। इंफॉर्मेशन इसके आगे क्लोज से पहले एक और है इसमें स्विच टू मेन स्ट्रीम, इस पे हम क्लिक करके देखते हैं। आपने देखा कि इस पे जैसे ही हमने क्लिक किया ये कैमरा बिल्कुल क्लियर हो चुका है। इस वाले कैमरे को भी हम ऐसे ही करके देखते हैं। ये देखा आपने, मेन स्ट्रीम पर जैसे ही हमने क्लिक किया तो ये सही हो गया है कैमरा। तो सारे कैमरों को हम एक एक करके ठीक कर देते हैं। आपको बस करना क्या है कि कैमरे को सिलेक्ट करना है और जैसे ही आप सिलेक्ट करेंगे इसमें कुछ ऑप्शन नीचे आ जाएंगे, उनमें से आपको स्विच टू मेन स्ट्रीम पर क्लिक कर देना है। जितने भी कैमरे आपके ऐसे ब्लर चल रहे हैं उन पे आप सभी पे क्लिक करके उन्हें क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। ये वाला कैमरा भी लास्ट हमने क्लियर कर दिया है। सारे कैमरे हमारे ठीक हो गए हैं इस पर क्लिक करने के बाद। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें ताकि और वीडियो आपके लिए आती रहे।